जय महाकाल, राधे राधे। ऐसे ही कई लोग तुलसी के गमले में शिवलिंग रख देते हैं और वहीं तुलसी और शिवलिंग का पूजन भी करते हैं। वास्तु की माने तो तुलसी के पौधे में शिवलिंग को कभी नहीं रखना चाहिए। पौराणिक कथाओं के अनुसार तुलसी का पूर्व जन्म में नाम वृंदा था और वह जलंधर नाम के एक राक्षस की पत्नी थी। शिवलिंग पर भूल कर भी तुलसी की पत्तियां नहीं चढ़ानी चाहिए। शिवलिंग पर हमेशा बेलपत्र की ही पत्तियां चढ़ानी चाहिए। बेलपत्र बहुत शुभ माना जाता है। शिव भगवान शिव की मूर्ति या फिर शिवलिंग पर बनी तीन रेखाओं के तिलक को त्रिपुंड कहते हैं, जिसे हथेली अथवा किसी पात्र में चंदन या फिर भस्म रखकर तीन उंगलियों की मदद से बनाया जाता है। मान्यता है कि त्रिपुंड की प्रत्येक एक रेखा में नौ देवताओं का वास होता है। इस प्रकार त्रिपुंड में कुल सत्ताईस देवता वास करते हैं। कर्मकांड के अनुसार कहा जाता है कि घर में अगर किसी धातु का शिवलिंग है तो यह सिर्फ सोने, चांदी या तांबे का बना होना चाहिए। साथ ही उस शिवलिंग में धातु का एक नाग भी लपेटा रहना चाहिए। नर्मदा नदी में पत्थर से बना हुआ शिवलिंग बेहद शुभ माना जाता है। इसके अलावा घर में पारद शिवलिंग रखना भी शुभ माना जाता है। गमले में शिवलिंग रखने से इसकी पूजा में बाधा आती है, इसलिए शिवलिंग के मंदिर में स्थापित करने का ही विधान है। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा राधे राधे, जय श्री कृष्णा।